हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल technical cluster में। एंड आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इंस्टाग्राम पे अपनी आईडी कैसे बना सकते हैं। तो ये जानने के लिए video को आखिरी तक जरूर देखेगा। video शुरू करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करिए हमारे वीडियोज़ की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस मिल जाता है। यहाँ पे अगर आपका अकाउंट पहले से ही बना हुआ है तो आपको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन मिल जाता है। इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे लॉगिन हो सकते हैं। तो यहाँ पे आपको फ़िलहाल के लिए यहाँ पे एक नया इंस्टाग्राम का अकाउंट बनाना है, आईडी बनाना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे साइन अप विद ईमेल और फ़ोन नंबर ये ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके यहाँ दो ऑप्शन मिलते हैं, फ़ोन और ईमेल। आप इन दोनों तरीक़ों से यहाँ पे अपना अकाउंट बना सकते हैं। आप यहाँ पे फ़ोन नंबर से बना सकते हैं या फिर अपने ईमेल एड्रेस से यहाँ पे अपना अकाउंट बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपने ईमेल एड्रेस से यहाँ पे बना के दिखाता हूँ अपना अकाउंट। तो उसके लिए आपको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डालना है, जिस ईमेल एड्रेस से आप यहाँ पे अपना अकाउंट बनाना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपका जो ईमेल आपने दिया है या फिर फ़ोन नंबर दिया है तो उस पर एक कोड भेजा जाएगा, कंफर्मेशन कोड। वो कोड आपको यहाँ पे डालना होगा। तो हम यहाँ पे अपना ईमेल यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसे रिफ़्रेश करते हैं एक बार। तो यहाँ पे हमारा इंस्टाग्राम का यहाँ पे कोड आ चुका है। तो हम यहाँ पे वापस आते हैं इंस्टाग्राम पे और यहाँ पे हम इस कंफर्मेशन कोड को यहाँ पे डाल देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको अपना फुल नेम यहाँ पे एंटर करना है जो आप अपने instagram id पे डालना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे अपना फुल नेम यहाँ डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पे अपना नाम यहाँ पे डाल दिया है। अब आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डालना, अपना पासवर्ड बनाना है। तो आपको अपना पासवर्ड ऐसे बनाना है जिसमें लेटर्स हों, अल्फ़ाबेट हों और सिंबल्स हों। इस तरह से आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड बना लेना है। तो हम यहाँ पे अपना पासवर्ड बना लेते। तो मैंने यहाँ पे अपना पासवर्ड यहाँ पे बना लिया है। अब आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ परमिशंस मांगेगा, उसको आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। उसके बाद अब आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है। तो आपको यहाँ पे अपना डेट यहाँ पे सिलेक्ट करना है सबसे पहले। उसके बाद यहाँ पे मंथ यहाँ सिलेक्ट करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ईयर सिलेक्ट करना है। तो हम यहाँ फटाफट इसे सिलेक्ट कर, तो यहाँ पे हमने अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम आपको यहाँ पे मिल जाएगा जो इंस्टाग्राम आपको सजेस्ट करेगा। अगर आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम चेंज करना है तो उसके लिए आपको यहाँ चेंज यूज़र नेम का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना यूज़र नेम चेंज कर लेना है। हाँ, तो हम यहाँ पे अपना यूज़र नेम चेंज करते हैं। तो जैसे कि हम यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे डिल देते हैं और यहाँ पे आप यहाँ पे नंबर्स का इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखते हैं ये वाला यूज़र नेम हमें मिलता है कि नहीं। हम यहाँ नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
तो यहाँ पे ये चेक कर रहा है। तो हमारे यहाँ पे यूज़र नेम एक्सेप्ट हो गया। आप अपना यूज़र नेम बाद में भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे पूछ रखा है कि आप ये अपने इंस्टाग्राम को अपने फेसबुक से कनेक्ट करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। तो मैं यहाँ भी नहीं करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और यहाँ स्किप कर दूंगा। उसके बाद आपको यहाँ पूछ रखा है कि आप अपना अकाउंट प्राइवेट रखना चाहते हैं या पब्लिक रखना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल के लिए पब्लिक ही रहने दूँगा। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पे डालना है अपनी आईडी का, तो आप यहाँ डाल सकते हैं। आपको ऐड ये फ़ोटो के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपनी गैलरी से फ़ोटो ऐड डाल सकते हैं। तो फ़िलहाल के लिए मुझे अभी अपनी फ़ोटो नहीं डालनी है, तो मैं स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ वो कुछ लोगों को यहाँ पे सजेस्ट करेगा जिन्हें आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। अगर आप फॉलो करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, यहाँ पे फॉलो पे क्लिक करके फॉलो यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे अगर फॉलो करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ ऊपर एरो के ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद आपका यहाँ पे आपका अकाउंट जो है वो बन जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं हमारा यहाँ पे इंस्टाग्राम का अकाउंट यहाँ पे बन चुका है। तो यहाँ पे हम आपको आखिरी में प्रोफाइल का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे हमारा अकाउंट बन चुका है। यहाँ पे आपको एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपनी प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपना नाम चेंज कर सकते हैं, अपना यूज़र नेम चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ पे बैक आ जाते हैं, यहाँ पे आप अपनी वेबसाइट, अपना बायो यहाँ डाल सकते हैं और यहाँ पे चेंज प्रोफाइल फ़ोटो के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपनी प्रोफाइल फ़ोटो भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से आप इंस्टाग्राम की आईडी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप जानना चाहते हैं कि इंस्टाग्राम कैसे चलाते हैं तो उसके लिए मैंने एक सेपरेट video बनाई है। इंस्टाग्राम के हर फीचर के बारे में मैंने बताया है उस video में। उस वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो वीडियो देख के आप ये जान सकते हैं कि इंस्टाग्राम कैसे चलाते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे अपनी instagram id बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये video पसंद आई हो तो प्लीज़ video को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये video देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।